नमस्कार दोस्तों, मैं किशन आप सबका स्वागत करता हूं। रशिया ने अब एक बड़ा मास्टर प्लान खेला है और रशिया का ये फैसला पश्चिमी देशों को हैरान कर रहा है। अभी तक दोस्तों कुछ खबरें ये आ रही थी कि रशिया अब एयरक्राफ्ट कैरियर ऑपरेट ना करने वाला देश बन चुका है। दरअसल रशिया के पास एक ही एयरक्राफ्ट कैरियर था और वो एयरक्राफ्ट कैरियर उन्होंने पिछले साल डिकमीशन कर दिया, जो कि जर्जर अवस्था में पहुंच गया था। और बस यही देखते हुए पश्चिमी देशों को मौका मिल गया और उन्होंने तंज कसना शुरू कर दिया व्लादिमीर पुतिन पर कि अब पुतिन की नौसेना की ताकत घट गई है और वो अपना एक्सपेंशन अब ज्यादा नहीं कर सकती। लेकिन सारी खबरों को दरकिनार करते हुए पुतिन ने बड़ी घोषणा की है। पुतिन अब बना रहे हैं एक लाख टन का एयरक्राफ्ट कैरियर, जो कि बेहद घातक होने वाला है। और यही नहीं कि अमेरिका और दुनिया में मौजूदा और भी जो एयरक्राफ्ट कैरियर है उनसे ज्यादा ताकतवर होगा, यानी कि रशिया का ये एक सुपर एयरक्राफ्ट कैरियर होगा। रशिया ने अपने एडमिरल कुज़नेत्सोव को पिछले साल रिटायर किया। इसके बाद जब जो नई लिस्ट आई एयरक्राफ्ट कैरियर ऑपरेट करने वाले देशों की, उसमें अमेरिका नंबर वन पर बना हुआ है, जो कि ग्यारह एयरक्राफ्ट कैरियर ऑपरेट कर रहा है। फिर चाइना जो कि तीन, यूके, जापान, इंडिया, इटली दो दो एयरक्राफ्ट कैरियर ऑपरेट कर रहे हैं और फ्रांस एक एयरक्राफ्ट कैरियर ऑपरेट कर रहा है। ऐसे में रशिया इस लिस्ट से बिल्कुल बाहर हो गया था, जिस वजह से वेस्टर्न मीडिया ने पुतिन का काफी मजाक उड़ाया। लेकिन दोस्तों अब रशिया का जो स्टॉर्म टू प्रोजेक्ट है उस पर तेजी से काम शुरू हो चुका है। पुतिन अब एक न्यूक्लियर पावर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर बना रहे हैं। यह रशिया का state of the art aircraft होगा और इसमें अनुमानित खर्च करीबन पांच दशमलव पांच बिलियन डॉलर का होगा, जिसके तहत ये नया न्यूक्लियर पावर एयरक्राफ्ट कैरियर तैयार होगा। हालांकि दो हज़ार सोलह से ही इस एयरक्राफ्ट कैरियर के बारे में खबरें आने शुरू हो चुकी थी, लेकिन रशिया उस दौरान अपने इस एयरक्राफ्ट कैरियर के डिजाइन को इंडिया को देना चाहता था, लेकिन, लेकिन इंडिया पहले से ही रशिया के एयरक्राफ्ट कैरियर को लेकर असंतुष्ट रहा, जिस वजह से भारत ने इस पर कोई ध्यान नहीं दिया। रशिया अब इस नए एयरक्राफ्ट कैरियर पर पूरा फोकस बनाकर रखा हुआ है। लेकिन दोस्तों इस एयरक्राफ्ट कैरियर में सबसे खास बात क्या होने वाली है, जो कि आपको भी हैरान कर देगी, वो है कि इसमें एस four hundred air defence system की तैनात की, जिससे कि साफ तौर पर पता चलता है कि ये एयरक्राफ्ट कैरियर काफी शक्तिशाली होने वाला है। क्योंकि दोस्तों सबसे बड़ी बात यह होती है कि एक एयरक्राफ्ट कैरियर को वैसे तो डुबाना आसान नहीं है, लेकिन दोस्तों अगर अचानक से कोई अटैक उसके ऊपर हो जाए, खासकर कि जो स्टेल्थ फाइटर जेट हैं वो अटैक कर दे, तब तो एयरक्राफ्ट कैरियर की खत्म होने की संभावना ज्यादा होती है। लेकिन एयरक्राफ्ट कैरियर कभी भी आपने देखा होगा कि अकेले गश्त नहीं करता, बल्कि उसके साथ पूरी पावर चलती है, जिसमें कि सबमरीन्स, फ्रिगेट्स, हेलीकॉप्टर्स, इवन उसे स्क्वाड करने के लिए और भी कई सारी चीजें होती हैं, जो कि एयरक्राफ्ट कैरियर को इतनी आसानी से टारगेट नहीं होने देती। लेकिन दोस्तों सरप्राइज अटैक अगर होता है तो वो एक चुनौती इसके लिए जरूर बन सकता है। ऐसे में दोस्तों एस फाइव हंड्रेड अपना काम करना शुरू कर देगा। एस फाइव हंड्रेड की डिप्लॉयमेंट एयरक्राफ्ट कैरियर में एयरक्राफ्ट कैरियर के चारों तरफ एक मजबूत सुरक्षा कवच बना देगी, जिससे कि कोई भी फाइटर जेट, मिसाइल और ड्रोन एयरक्राफ्ट कैरियर को नुकसान नहीं पहुंचने देगा। एस फाइव हंड्रेड से एयरक्राफ्ट कैरियर की ताकत में जबरदस्त इजाफा होगा।
ऐसे में आप सबके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि रशिया खुद तो जंग में फंसा हुआ है, वो कैसे ये सब कर लेगा। दरअसल दोस्तों रशिया ने अब अपने डिफेंस बजट पर काफी ज्यादा फोकस कर दिया है और एक एयरक्राफ्ट कैरियर बनने में कम से कम दोस्तों 6 से 10 सालों का टाइम तो लगता ही है। लेकिन रशिया ने जिस तरीके से इन्वेस्टमेंट करनी शुरू की है उसमें कोई दो राय नहीं है कि ये एयरक्राफ्ट कैरियर जल्द ही सबके सामने होगा, जिसके लिए रशिया ने अपनी पूरी मैन और मशीन दोनों को झोंकना शुरू कर दिया है। और इस एयरक्राफ्ट कैरियर के शामिल हो जाने के बाद रशिया फिर से डोमिनेट करने लगेगा अपने दुश्मनों के ऊपर और रशिया के सर पर जो दाग लगा हुआ है नो एयरक्राफ्ट नेशन वाला, वो भी हट जाएगा और ये पावरफुल एयरक्राफ्ट दुनिया को एक बड़ा जवाब होगा पुतिन का। फिलहाल इस बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलता हूं नई जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।